नमस्कार, The Red Mic की चुनावी यात्रा अब हमें पूने लेकर के आई है, महराश में थोड़ा पिछले पांच साल से कौन है, कौन नहीं है, आधा तूटके इधर, आधा उधर, जैसे शोले में था ना, आधे इधर जाओ, आधे उधर जाओ, बाकि सब फॉलो मी, तो पूने में आपके मन में क्या है, एक पारिटी का सत्ता चाहिए था, ऐसा लगता है, क्योंकि डिसिजन लेने में बहुत तकलिफ होता है, दो या तीन पारिटी रहती है, दो साब भी अपने ही सब से चल रहे है, और सिंदे साब भी अपने ही साब से चल रहे है, पॉलिटिशन आते हैं पता है जो लॉंच किया यह योजना आपको लगता है इसका फर्क पड़ेगा नए नए कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा वीजेपी ने जो यह खेल खिला है शरत पावार को तोड़के शूसेना को तोड़के यह लोगों को पसंद नहीं है क्योंकि विश्वास गातका राज क महारस्था में चलता नहीं है जब प्रबल था अब नहीं है अब मेरे घर में कम से कम त्यद्व सब्सक्राइब है तो मैं क्या करेंगा अरक्षिन से जरूर है, मेरा बच्चा पढ़ रहा है, तो उसको लग नहीं है. आपने तो कई चुनाओ होते हुए देखे होंगे, तो पहले जादा माहॉल होता था चुनाओ का या अभी आजकल? पहले जादा होता था, आजकल किया कि चुट्टी लेके भाग जाते हैं सब लोगे, चुट्टी लेके भाग जाते हैं, अब हमें पूने लेकर के आई है, पूने शहर भी महाराश्र का एक बड़ा शहर है, बड़ी आबादी रहती है, बाहर से भी लोग आते हैं, IT हब भी है, महाराश्र का, और यहां के लोगों की क्या उमीदें, क्या सोचते हैं, महाराश्र में जो उन्होंने खिचडी सरकारें देखी हैं, कभी इसकी सरकार, कभी कुछ तूटा हुआ, खंडित, मत एक तरफ, जानने के लिए, आज हम एक बड़ी रोचक जगा आए, यह है कैफे गुड लक, सन 1935 से, यह कैफे लगातार चल रहा है, और यहां पर लोगों के लिए, एक जन्मत बनाने का एक बहुत बड़ा अड़ा हमेशा से रहा है, और यह जगा अगर आप देखें, मेरे पीछे, हम अपनी बात रखने के लिए, अभिव्यक्ति की आजादी के लिए, और एक बहुत रोचक द्रिश यहां पर आपको देखने को मिलेगा, जैसे चोराहे के एकदम भीचो भीच आप देखेंगे, एक पुतला बना हुआ है, और वो कैमरा ले करके, जैसे कि आप यह देखें, वो कैमरा ले करके खड़ा हुआ है, तो आपको वो दिखाई देगा, इस चोराहे में यह इनसान है, अगर आप फ्रेम में यह देखें, तो वो कैमरा ले करके खड़ा हुआ है, तो कैमरे से इस जगां का वास्ता है, आईए यहां पर लोगों से बात करने की कोशिश करते है और उनसे जानते हैं की उनके दिल में क्या है, पुणे के दिल में क्या है, नमस्कार सर, क्या नाम आपका? अभी जी अभी जी पुना कही है आप रहे लेखा वो आपके दिमाग में चलता नहों किको आप इसे helping सृइशन का कषिए ये दिवाल के सुन हो डिश्व est क्स ने किया क्योंकि शुरात में ये कहा गया है मखरकर यह रेखेना को साथ में रहना चाहिए था वह गलत था यहां फिर शिवसेना को तोड़ करके एक पार्टी अपने पास कर लेना वह गलत था आप गलत जाधा किसको मांते है गलत किसी बहुत नहीं मांते 9. купू को कोई घलत में बोलता न जिसको जीदव सब्सक्राइब के फिसके फिराइब से जिए आपक क्या नाम है दर नि कमहां तर ने थे चलिए बहुत नहीं तर निये अब यह अब कैफे के अंदर जाते हैं और यहां आपको पतायें कि यह बहुत मतलब एक आप यह समझें एक जॉइंट है जहां पर लोग एकठा होते हैं आप देख सकते हैं 1935 से जो कैफे चल रहा है उसकी आपको एक वाइब मिलेगी कैफे गुड लख और यह शूट खतम होते ही यहां पर कुछ खाया भी जाएगा क्योंकि देखके यह बहु है यहां पर और शावर्मा रोल यहां पर मैं दो तीन बार पोस्टर देखा है तो लगता है यहीं खाना पड़ेगा बहुत ही इंट्रिस्टिंग रहेगा एक बार अंदर घूम करके देखते हैं जैसे कि आप यह देखें नमस्कार सर क्या नाम आपका अपका अबसली अबस 서 चाह बन मस्का और नमलेट लोगारा कीमा पाव अ का करके कुछ लोग चर्चा भी करते होंगे और जब माहौल चुनाओ का है तो चुनाओ हुझ चर्चा वोती होती होगा प्रप्रश्राइक जो किए उस्पोर्ट यह में सब्सक्राइब अपर चर्चा करते और चर्चा भी ओती है पॉलिटिक्स क्या गटबंधन करना है किसके गटबंधन को तोड़ना है अभी तो सब तूटे हुए हैं सब तूटे होए हैं क्या है खास बताईए यह जब खतम होगा फिर मैं और करूंगा खाई है न अपना अमलेट खाओ बन अब खाते हैं एक बार आपके कैफे का यह मेरे खाल से पुराना वाला भाग यह अच्छा अच्छा यह लंच सेक्शन एधर यह पहले उनली स्नेक्स चलता था अभी यह लंच और अपूने के रहने वाले यह एंसेस्टर आए थे एरान से अच्छा बाद बढ़ बढ़िए इ क्या नाम इनका कासिम अली अक्षी एंड रुसेन एली अक्षी और यह नाम गुड़ लक इनू नहीं दिया यह वह लवली हिस्ट्री फिर तो यहां इरानी चाय भी मिलें इरानी चाय फेमस है इरानी चाय मिलेगी ना मुझे भी पिलकुल ऐंक यूद यह तान्क्यू कुछ महिलाओं से बात कर ले क्योंकि उनका मत जानना जरूरी है और उसका कारण यह है कि यहां पर इस प्रदेश में एक लाड़की बहीन योजना लागू की गई नमस्कार मैम आपका शुमना उश्चा प्रधान या औरंगा बात मुद्धूना जी यह लाड़की बहीन कांशा आप अगर यह ट्रांसलेट करके हमें वताएं कि मैम ने क्या बोला वके अपियूक्त है लेकिन जो असली में बरतन्द होने वाले या फिर लोटर यसे वह और यौर्टा सिपर अनके रहें उनके लाटकी बहीन योजना उनके लागू नहीं हो तो सभी महेलाओं के लिए प्राप्लाइग इंको पताई नहीं नहीं है उनके पास जो चाहिए डॉकुमेंट्स उनके पास नहीं है जा अधारकार तुम्हें काय करा ना उन्हों निका रहे तरना काही होत नहीं पंजा आमचा सार के राजकारनी बाय का आहित या दूसरें करों खुब करूंगे तले है काम वह कह रही है कि उनके लिए वह जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए कि देने के लिए आधार काड़ या फिर उनका रहने का कुछ तो जमीन पत्र और वह उनके पास नहीं है इसलिए वह जो योजना है उसका उत्रीप हिने कर सकती है वही प्रॉब्लम हो गई अब तो बड़ी नहीं कर रही है महिलाओं में लेकिन प्रॉब्लम हो गई सब बैंक में तो बहुत सारी गर्दिया हो गई है और यह सब हमारे आउरंगबाद में तो यह फाइदा सब हमारे जैसे आउरता ही ज्यादा ले रहे सुशिक्षित महिला जो काम नहीं करते जिनको यह जरूरत भी नहीं है यह लोगों ने ज्यादा फाइदा क्या राचकार कोई नगर सेवक भी है उसको आप तो नहीं है लेकिन वह जो आउरत है उसको यह चाहिए ना तो फिर वह यह लेती है वेरी इंट्रेस्टिंग आजया मुझे इब बताईए पिछले पांच साल में माहराश्र में एक बीजेपी और शिवसेना की सरकार सत्ता में वापस आई 30 दिन के बाद सरकार बन गई घडी की धाई साल बाद फिर वो अगाडी का एक शिवसेना तूट करके बीजेपी की सरकार बन गई फिर एनसीपी तूट करके बीजेपी में जुड गई यह जो 5 साल से महराष्ट्र में खिचडी ओ गया है इसको आप खिचडी की तरह ही देखती है या फिर और कोई महाराश्ट्य अंडिश जुंका भाक्डी राच्कारन तो माला है ओड़ा काई खड़त नहीं है पंचे ये चाल ले है ये ना एक खेल वाटतो है फक्त आमचा सरक्या माई लना इतका इकड़त नहीं राच्कारन नमदे काई चाल ले है पंचे जो आहे है खिचडी सरकाच एक प्रकारा है अनि खेलाच है ये ये एक गेम हो चुका है आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है सर आपका शुबना मैं बंडु प्रजान हूँ जी मैं संभाजी देगर्श हूँ अच्छा तो ये मैम ने जो बोला आप उससे सहमद हैं हम तो इसमें सहमद है क्योंकि यह बीजेपी ने जो यह खेल खिला है शरत पावार को तोड़के शिवसेना को तोड़के ये लोगों को पसंद नहीं आया क्योंकि विश्वास गातका राजकारन महारास्टा में चलता यह तो यह महारास्टा में विश्वास गात का राजकारन चलता नहीं दगाबाजी चलती नहीं आजीद पावार हो यह फढ़नविस हो इनकी चलने वाली नहीं है महारास्टा में पर मुझे बात बताईए आपने एक बहुत इंट्रेस्टिंग वर्ड का प्रयोग किया विश्वास घात नहीं जहलता महराश्ट्रा तो विश्वास घात किसका क्योंकि शुर्वात में तो बीजेपी ये कह रही है कि उधर ठाकरे ने हमारे साथ विश्वास घात कर दिया उस टो भूले तो अब वोले तोर कि यह विश्यलों जो थी यह बारास अब ठाकरे ने जो हिंदूतों के कि नाम से यहां महारस्टे में खड़ा किया था शुर्षेना को करो पर विए ज्युन जो आई उनके साथ हिए बिजेपी शुसेना उंगली पकड़ का महा रस्ति कुछ सहना बोलो तो बिजेपी कि यह पहले जो नारा हिंदुत में दीना था ईदर हैंदूतो के नाम से भत बनके आई अंचा बी टीम बन गई रहें वह उनके घंदे पर बैठिक हर उनकूह दुइन को इंट्रिस्टिंग और मैंने एक प्रण्ट लिया है प्रधान साब यह कि मैं किसी से यह नहीं पूछूंगा कि आप किसको सपोर्ट करते हैं तो आप जो मुद्दा बता रहे हैं और मैं एक और चीज नोट कर रहा हूं कि यहां पर लोग विश्वासगात परसनेलिटी को लगता है लोगों के मन में वह नहीं है जैसे पर यहां तो दगवाजी का राज करन से जुड़े है जो सर्वत हैं लोगों से जुड़े लोग है कामना आत्मी के जो बात करेंगा वह यहां राज करेंगा आप लोग गुड लग कैफे क्या इरानी चाय पीने और अंगा पास संभाजी नगर चाहे थे और यहां आए थे और आपको भी हम जानते हैं बहुत आपको रविश्कुमार के पास से आ बहुत बहुत धन्यवाद मैम थैंक यू वेरी मच आई जो कलाकार कट्टा है यहां जाने की कोशिश करते हैं और यहां लोगों से बात करते हैं अब देखिए एक पीस जो है वह बहुत सारे जोमाटो सुईगी से जो लोग होते हैं उनकी भी होती है और उनकी टीस यह होती है आपका शुब नाम क्या है कदम बाड़ा साहिब दिल्ली में बहुत सारे जोमाटो सुईगी वालों से मैंने बात किया वह कहते हैं कि कस्टमर बत्ते मीजी करता है पैसा टाइम पे नहीं मिलता बहुत लंबी लंबी शिफ्ट होती है और यह बोला जाता है कि वह यह इतना करो नहीं तो पैसा कड़ जाएगा यह कुछ समस्याइं हैं जो मैटो सुईगी में जो लोग काम करते हैं मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपको लगता है कि जो गिग वरकर्स हैं जैसे आप हैं उनके लिए कुछ और सुविधाएं होनी चाहिए सुविधा तो है मगर कस्टमर जी बात करते ना कुछ कुछ कस्टमर ऐसे होते हैं कि तरीक की आवला होता है वह गलत बात कर सकते हैं कुछ कुछ आच्छी भी होते हैं यह बात तो है हर आदमी जो है वह जरूरी नहीं है कि खराब हो नहीं होता है मुझे अपना दिन चरिया बताईए मतलब किस तरीके का जीवन रहता है कितने घंटे काम करना पड़ता है उसके बारा घंटा कर सकते हैं और बारा घंटा भी कर सकते हैं कोई उससे भी ज्यादा करता है मुझे आप यह बताईए, आपको कहते तो delivery partner है, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि medical sovidha, वो सब दिया है company ने, यह बहुत अच्छी बात है, यह सुनके, क्यूंकि इसको ले करके एक बड़ा अंदोलन लड़ा गया, बहुत सारे Zomato and Swiggy के जो workers हैं, और अब सर का यह कहना कि उनको वो medical सुविधाई मिल रही है, यह बहुत बड़ा change हुआ है, अभी तक तक हम नम्हेर को जरूरत नहीं पड़ी, भगवान ना करे जरूरत पड़े है, अगर अभी तक नहीं पड़ी, और पुलिस का भी option दिया है, अगर कोई problem आता है, तो पुलिस का भी option दिया है, कि आपने पुलिस बूला सकते है, उसको फॉइंड बे, यही महराष्ट के रहने वाले हैं, पुना के, नहीं महीं बीड का हूँ, वोट आपका कहा पड़ता है, यहां की बीड में, बीड में पड़ता है, जाएंगे, जाएंगे, वोट देने, जाएंगे, और मुद्धा क्या रहेगा? महराठा समुदाय को आरक्षन की क्या जरूरत है, इतना तो प्रबल है? जब प्रबल था, अब नहीं है, अब देखो, मेरे घर में कम से कम देड़ सो एकर जमीन तो, आज मेरे पाद हो यह करे, तो मैं क्या खाऊंगा, मैं क्या करूंगा, आरक्षन से जरूरी है, मेरे बच्चा पढ़ रहा है, तो उसको लग नहीं है, अब जब मेरे बच्चा को 92% है, तो आभी नहीं लग रहा है, मगर जिसको 88 है, 89 है, तो आभी लग गए, ऐसा होता है, इंट्रिस्टिंग है, क्योंकि इस पर तर्क एक यह दिया जाता है, कि अब मराठा समुदाय, व जो बहुत ही प्रबल है, वो अगर आरक्षन मानने लगेंगी, तो जो वाकई पिछड़े हैं, उनका क्या होगा? पर तो खिचड़ी हो गई न, हर आगया, हर आदमी ऑपोजिशन में भी है, और हर आदमी पावर में भी है, पिछले 5 साल में, वही भी पार्टि आपने दिल से ने करेंगे, उनके ओपर दबाव डालना पड़ेगा, तबी करेंगे, आ, दबाव डालना पड़ेगा, पर्ट सर आपका नमस्कार, सचीन धाइगुडे, सचीन धाइगुडे, आपने मास्क क्यों लगाया हुआ है, इतना पॉल्यूशन थोड़ी है यहां पर, पॉल्यूशन तो है, उपर से मेरे दातों का भी प्रॉब्लम है, ओ अच्छा, आप यहीं पूना के रहने वाले हैं, आजी सर, चुनाओ आगया आपके स्टेट में, चुनाओ का माहौल ऐसा लगता नहीं है, देख करके, आपने तो कई चुनाओ होते हुए देखे होंगे, तो पहले जादा माहौल होता था चुनाओ का या अभी आजकल, पहले जादा होता था, आजकल क्या क्या चुट्टी लेके यदी बिटाइए पान्ट साल और सवाल में महाराश्टे के संदर्ब किसी से पूछता हूं काथ साल में सारी पार्टियां और सारी पार्टियां सत्ता में वहां व्याइए यह लोग डेप्टी चीफ मिनिस्टर भान गए वह अधर मैं जो है वह मुख्य इसको आप किस तरीके से देखते हैं इसमें कोई डारेक्ट होके आए नहीं नहीं इसमें तो इसमें तो आगे बढ़ सकते हैं वो तो अभी भी नहीं होगा क्योंकि महाराश्टर का जिस तरीके का समीकरण है बिना गटबंधन के तो यहां पर सरकार बनाना ज़रा मुश्किल है या तो लोगों पर डिकरेंट करता है इनको जो डूटी है वो आप ठीक से करते हैं तो हो सकता है यह जो राइट्स और डूटी कि आप बात कर रहे हैं वो आप क्या बात कर राइट्स और डूटी बले तो अभी एलेक्शन आता है तो आपना फॉर्स बनता है ना इलेक्शन में वोट करना है तो सब लोगों को वोट करना चाहिए यह तो आपने बहुत सही बात हुए बिलकुल लेके भागना नहीं बात सुन लीजे अगर करो और फिर जाओ काही जाना है जा सकते महाराष्ट के लोग वोटिंग परसेंटेज हाई करो अपनी वरना बैट करके फिर रोना नहीं सबसे बड़ी बात यह बहुत बहुत धनेवाद सर थैंक्यू बेरी मच्च कुछ महिलाएं यहां पर है और महिलाओं से बात करना नमस्कार मैम कैसी है आप क्या नाम आपका मंगला भागवत पूना की रहने वाली यह जो चुनाओ आने वाला है इसमें आपको क्या लगता है सबस की चसमाज़ओं है मुख्यमंत्री तो एकनाच शिंदे है हैं लेकिन उनके पास बताए आते सब बात हो यह बताएं मोदी जी परो ओंगी तो मोदी जीम में जो एकनाच शिंदे गौम करना वह आपके इसाफे ठीक काम है कुछ अगर आप यह बताएं कि उनका क्या काम आप को पसंद आया जो सब कर रहा है ना कि सब सुधार विदार कर रहा है कौन से मैं आपका शुब नाम मेरा अलका जी लाड़की बहीनी योजना जो है वो आपको क्यों खास लगती है क्योंकि वो तो अभी हाल फिलाल आई है उसकी आलोचना ये भी हो रही है कि देखे कितना दब कर रहा है ना स्टेट का लाड़की बहीन को रेवडी देने जैसी बात हुई ये तो अच्छा है ना जो गरीब महिलाएं उनको भी ये मदद मिलती है हर मेने में और मुदी जी ने शिंदे जी ने ये तो अच्छा काम किया है लेकिन इसका नुकसान यह है कि जिनको जरूरत नहीं है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए अभी जिनको गरज है उनको मिलना चाहिए जिनको जरूरत है उनको इसका लाब मिल रहा लेकिन जिनको नहीं करना आता इसके बारे में कुछ सब कागत पत्र जमा करना आदारकार यह सब तो उनको नहीं मिल रहा कि आपका यह कहना है क योजना अच्छी है लेकिन जो सही में जिनको लाब मिलना चाहिए उन लाभारतियों तक भी पहुंचे ये आपके हैं बाकी स्कीम बहुत अच्छी है लेकिन लाब उनको जिनको सही में जरूरत है उनको पहुंचना चाहिए पांच साल में ये सवाल मेरा फेवरेट सवाल है म महाराश्टरा में पांच साल में बहुत सारे लोग आरोप लगाते हैं। इन्होंने मेरे साथ प्रिश्वास गात किया, उन्होंने मेरे साथ किया. तोड़ के अधर… अब नहीं कोई भी आएगा तो वही एक दूसरे पर उच्छल लेंगे। कोई भी आने दो, कोई भी, कोई दूसरे पर बोलते ही रहेंगे, क्योंकि कोई ना कोई subject चाहिए ना उनको, तो पहर में आप लोग क्या करने निकली हैं अभी, अभी बाहर जा रहे हैं, मार्केट, वैसे तो मोदी जी ने बहुत अच्छा किया है, देश को आगे लाने के लि बहुत सारे लोग जिनके उपर, मोदी जी की ही पार्टी ने आरोप लगाया था कि वो दो नंबर का पैसा कमा रहे हैं, अब वो इस गड़बंधन के हिस्सा हैं, अशोक चवान, इसके अलावा और नाम, मतलब वो तो अंगिनत नाम है, चगन बुजवल, ये सारे लोग कुछ न कुछ निकालेंगे, इसे उनका माहर आएंगा, उन्होंने कहा का मुझे किया है, तो आपके लिए चहरा भले ही शिंदे जी हो, लेकिन उनके पीछे, मतलब मुख्यमंत्री भले ही वो हो, लेकिन उनके पीछे आपको लगता है नरे नुदी, बहुत बढ़ी चलिए अच्छा काम किया है, बहुत बहुत धनेवाद आपका महिलाओं में वो जागरूति आने चाहिए कि मुझे जरूरत है महिलंगे, जिसको जरूरत नहीं है, वो नहीं लोगी, उन्होंने नहीं लेना चाहिए, महिने तो ऐसे देखा है, जिनको जबर्दसी, फोकट गिरी नह है, जिनके पास अचाहिए, वो भी लाब ले रहे हैं, तो उनकी सोच में लाइवं को समझना चाहिए, कि ये गरिब महिलाओं के लिए है, जिनको सचमुच आधार की जरूरत है, पईसों की जरूरत है, तैंक यू वेरी मच, अब आप जो भी खरीदना चाहती है, वो आप यहां पर सब राजनीतिक दलना एक दूसरे को विश्वास घात का आरोप लगाते हैं, इसने मेरे साथ विश्वास घात किया, उसने मेरे साथ, जबकि सब ने सब के साथ किया है। बात सही है लेकिन सब को जनता कि कोई फिकिर नहीं है सब अपना अपना बैग लगेज भर रहे है अपना अपना प्रापरेडी कर रहे है सब बाकी कुछ नहीं है लोगों को क्या प्राब्लेम से लोगों को क्या एक्चुली दिन में हर रोज क्या प्राफिक में प्राफिक में उल्प शता है कोई बयाएं का प्राबलम में बसेस नहीं में के जो दिन चरिया में जो प्रेम आते हैं और उनको उनके बारे में कोई भी प्रुणिसर नहीं है कि रोड का कंडीशन सेन इसे कि अपना है प्रोडल मule ब्रेंन नहीं है करने वाले कैसे लोग ये लेकिन वो तो आपको क्या लगता है इस बार इतने सारे अलग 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 प्लेयर हैं दो NCP, दो शिवजेना, एक बीजेपी, एक कॉंग्रेस, इतने सारे लोगों में क्या लोगों के दिमाग में खिचडी नहीं हो जाएगी, लेकिन वो काम जो करने वाले आदमी है, वही इलेक्शन चून के आना चाहिए, जिनको लोगों की फिकिर है, अब ये तो आपने बड़ी ऐसी बात कर दी, जितने लोग उतनी संच संच सब के पर आपको मिलना जुलना पड़ेग का एक, पांच सिर्ट के लिए मिलना जुलना ही पड़ेगा आपको लगता है कि ये जो अगारी, महाराश्ट की सीरत इस तरीके की है, कि आघाडी और यूती करना ही पड़ेगा उसके प्रारूप भी बदल सकते हैं पहले से दुश्मन थे वह भी दोस्ट बन सकते हैं ऐसा कुछ प्राब्लम नहीं है उति वाले आघाडी ओ सकते हैं बनने के लिए कुछ प्राब्ल len्यों नहीं है वहाँ कुछ नहीं एक काड़ी में बैठने का है आपने को क्या प्रापट्री करने का है करने का काम करने का है उसके लिए सब एक मिल दुलक के साथ को काम कर सकते। जिनको काम करने का लोगने को कषाट्वा काम परी सुख कर सकते। अक्तर आके बैठते हैं आप यहां पर हरोज है आता मैं आ इसा कर ही होता हूँ कुछ चाय भाई पीजे आप तो ऐसी बटी भाई आया याभी तो जाएंगे अभी बन-मसका खाएंगे अब या आइडिया दे दिया आपने आप बी चलो हमारे साथ जा रहा हूं है जलो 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 मज़ेदार रोचक चर्चा आप देखिए एक प्रदेश के लोगों के सोच के बारे में कितना कुछ जानने को मिलता है जरूरी नहीं है कि आप हर समय पुलिटिकल प्रेफरेंस जानने की कोशिश करें लेकिन जो भी एक राजनीतिक मुकाबले में है और जो भी पत्रकार हैं उनको मुद्दे समझने के लिए इससे बढ़िया और कोई तरीका नहीं है कि अगर आप एक जमघट में जुड़ जाएं अब यह कि तो पहर का वक्त है भूख लग गई है तो हम तो जा रहे हैं एक कैफे गुड़ लग के अंदर और यहां पर विशेश रूप से धन्यवा कि मिलेंगे किसी और न्यूज रिपोर्ट के साथ तब तक के लिए अनिकेत कानशा और मैं जा रहे हैं बन मसका खाने कैफे गुड़ लग में थैंक यू